जादुई चूड़ियां। बहुत समय पहले की बात है, परीलोक में राक्षसों ने हमला कर दिया। राक्षसों का राजा धूमावत बुरी तरह से परीलोक का विनाश कर रहा था। लाखों की संख्या में परियां घायल हो गई थीं। परियों की जादुई शक्तियां राक्षसों के ऊपर पूरी तरह से काम नहीं कर रही थीं। चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ था और परियों के रोने की आवाजें आ रही थीं। परियों की दशा देखकर परियों की रानी राजमहल में बने भव्य मंदिर में पूजा कर रही थी और माता चंद्रप्रभा से परियों पर दया की भीख मांग रही थी। परी मां इस तरह से प्रार्थना करते करते पूरी तरह से निराश हो चुकी थी और जब उन्होंने सोचा कि इस प्रकार के जीवन से जिसमें वह अपनी प्रजा की रक्षा भी नहीं कर पा रही हैं, मृत्यु ही श्रेष्ठ है, उन्होंने कटार उठाई और मां चंद्रप्रभा के सामने ही अपने गले को काटने का निश्चय किया। किंतु ऐसा करते ही तुरंत मां चंद्रप्रभा परी मां के सामने प्रकट हो गई और उन्होंने कहा, बेटी, इस तरह निराश होने की आवश्यकता नहीं। राक्षसों ने अपने गुरु शुक्राचार्य जी की कठिन तपस्या कर तरह-तरह की शक्तियों को प्राप्त कर लिया है और अपने सभी सैनिकों को अपनी जादुई शक्तियों से पूरी तरह से लैस कर दिया है। इसीलिए तुम लोगों का कोई भी जादू उन पर असर नहीं कर रहा है। बेटी, यहां पर निराश होने से नहीं बल्कि बुद्धि से काम लेना होगा। परी मां उदास स्वर में बोली, मां, मैं तैयार हूं। कृपया मुझे सलाह दें ताकि मैं अपनी प्रजा, अपनी परियों को बचा सकूं। माता चंद्रप्रभा ने कहा, बेटी, गुरु शुक्राचार्य ने राक्षसों से कहा है कि वह मानवों से दूर रहें, क्योंकि मानव ही उनकी मृत्यु का कारण बनेंगे। मानव के सिवा कोई भी जाति उनको किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचा सकती। मेरी मानो तो तुम धरती पर रहने वाले अब देश के बहादुर राजा वीरभद्र से मिलो और उन्हें अपनी सहायता के लिए बुलाओ। और ऐसा कहकर वह अंतर्ध्यान हो गईं। परी मां यह सुनकर बड़ी परेशानी में पड़ गईं और उन्होंने सोचा कि भला राजा वीरभद्र हमारी मदद क्यों करेंगे? वह ठहरे मानव और हम परियां, हमारा आपस में किसी प्रकार का संबंध नहीं है। फिर भी परीलोक की रक्षा के लिए मैं राजा वीरभद्र से जरूर बात करूंगी।
ऐसा सोचकर उन्होंने गुलाबी परी को तुरंत अपने कमरे में बुलाया और कहा, प्रिय गुलाबी, मुझे पता है कि तुम सभी परियां जी जान लगाकर युद्ध कर रही हो, किंतु यह बुद्धि से काम लेने की घड़ी है। मुझे मां चंद्रप्रभा ने मानव की सलाह लेने का उपाय बताया है और राजा वीरभद्र से मदद मांगने को कहा है। मैं तुम्हें आदेश देती हूँ कि तुम इसी समय वीरपुर की तरफ जाओ और राजा वीरभद्र से मदद मांगो। गुलाबी परी को इंसानों की मदद मांगना अच्छा तो नहीं लगा, किंतु राजमाता परी की बात टालना बिल्कुल भी उचित न था। इसलिए वह उनकी आज्ञा के अनुसार उसी समय धरती की तरफ उड़ चली। कुछ समय के पश्चात जब गुलाबी वीरपुर के राजमहल में पहुंची तो उसने देखा कि राजा वीरभद्र हाथी से मल्ल युद्ध कर रहा था। राजा की वीरता देखकर वह बहुत प्रभावित हुई और राजा के सामने प्रकट हुई। राजा वीरभद्र ने गुलाबी परी को देखकर हैरानी से पूछा कि वह कौन है और महल में इस प्रकार क्यों आई है। गुलाबी परी ने राजा को परी मां का कहा हुआ सारा वृतांत बताया और राजा से परीलोक को बचाने के लिए राक्षसों से युद्ध करने में मदद करने के लिए प्रार्थना की। राजा वीरभद्र ने एक मिनट लगाए बिना ही तुरंत अपने सेनापति को आदेश दिया कि सारी सेनाएं तैयार करो, हम आज ही परीलोक की ओर चलेंगे। और फिर परी से पूछा, आप आसमान में रहती हैं, भला मैं अपनी इतनी विशाल सेना लेकर परीलोक कैसे पहुंच पाऊंगा? यह सुनकर परी भी परेशान हो गई और उसने अपने जादू से अपने हाथों में पहनी हुई चूड़ियों से धरती से परीलोक तक एक लंबा रास्ता बनाया और राजा की सेना उन जादुई चूड़ियों के रास्ते पर चलती हुई परीलोक तक पहुंची। राजा को परीलोक में देखकर परी मां बहुत प्रसन्न हुई और उन्होंने राजा का बहुत स्वागत किया। राजा ने राक्षसों के साथ जमकर युद्ध किया और राजा की सेना ने राक्षसों की सेना को पूरी तरह से मार गिराया तथा राक्षसों के राजा धूमावत को बंदी बनाकर परी मां के चरणों में डाल दिया और धरती की तरफ वापस जाने लगा। परी मां ने सोचा कि वीरभद्र इतना बहादुर राजा है, क्यों ना इसे सदैव के लिए परीलोक में ही रख लिया जाए, क्योंकि यदि वह धरती पर चला गया और किसी और राक्षस ने हमारे लोक पर युद्ध कर दिया तो हमें फिर से वीरभद्र को बुलाना पड़ेगा, अन्यथा हमारा परीलोक खतरे में पड़ जाएगा।
उन्होंने वीरभद्र से कहा कि हम चाहते हैं वीरभद्र कि तुम परीलोक को छोड़कर नहीं जाओ और गुलाबी परी से विवाह करके सदैव के लिए यहीं बस जाओ। हम तुम्हें परीलोक का राजा बना देंगे और तुम्हारे सैनिकों को भी अपनी सेना में शामिल करेंगे। किंतु वीरभद्र को परी मां की यह बात बिल्कुल भी ना भाई और उसने परी मां के प्रस्ताव को ठुकरा कर जाने का निर्णय लिया। वीरभद्र के इस व्यवहार से परी मां अत्यधिक क्रोधित हो उठी और भूल गईं कि वीरभद्र ने ही उनकी इतनी बड़ी सहायता की है और उन्होंने परीलोक से धरती तक जाने वाला रास्ता जो गुलाबी परी ने जादुई चूड़ियों से बनाया था, उसे गायब करवा दिया, जिसके कारण वीरभद्र को मजबूरी में परीलोक में ही रहना पड़ा। परी मां ने वीरभद्र का विवाह गुलाबी परी से करवा दिया और वीरभद्र को परीलोक का राजा भी बना दिया। वीरभद्र परीलोक में राज्य करने लगा, किंतु उसका मन हमेशा अपने राज्य वीरपुर की तरफ रहता। वीरभद्र बहुत उदास रहता था और उसकी पत्नी गुलाबी परी अपने पति की उदासी देखकर बहुत दुखी हुआ करती थी। एक दिन गुलाबी परी ने वीरभद्र से पूछा, क्या आप आज भी वापस धरती पर जाना चाहते हैं? वीरभद्र ने कहा,
अगर मैं तुम्हें यह कहूं कि तुम सदैव के लिए परीलोक को छोड़कर वीरपुर में रहो तो क्या तुम्हारे लिए यह आसान बात होगी? मुझे बहुत दुख है कि मैंने दुख के समय अपनी पूरी सेना के साथ परीलोक का साथ दिया, किंतु तुम लोगों ने मेरे साथ ही साथ मेरे सैनिकों के परिवारों को भी एक दूसरे से अलग कर दिया और मैं यह विश्वासघात कभी नहीं भूलूंगा।
गुलाबी परी को वीरभद्र की बात पूरी तरह से सच लगी और उसने सोचा कि वह किसी भी तरह वीरभद्र को धरती पर जरूर भेजेगी और उसने वीरभद्र से कहा, पतिदेव, आप मेरे हाथ में जो चूड़ियां देख रहे हैं, कृपया उनमें से एक चूड़ी उतार दें और उस चूड़ी से प्रार्थना करें कि वह आपकी सेना में जितने भी सैनिक हैं उतनी संख्या में आ जाए और ऐसा होते ही आप अपने हर सैनिक को मेरी एक एक चूड़ी दे दें। यह जादुई चूड़ी है, इसे हाथ में लेते ही आप मन में वीरपुर पहुंचने की इच्छा करें और आप वीरपुर तुरंत ही पहुंच जाएंगे और वहां पहुंचते ही आपके हाथ से यह चूड़ी गायब हो जाएगी। किंतु स्वामी, उसके बाद मैं आपसे कभी मिल नहीं सकूंगी।
अब फैसला आपको करना है कि आपको वीरपुर जाना है या परीलोक में रहना है।
राजा ने गुलाबी परी के हाथ से एक चूड़ी उतारी और गुलाबी परी के कहे अनुसार चूड़ी से प्रार्थना की कि वह उसकी सेना में जितने सैनिक हैं उतनी संख्या में आ जाए, और सच में एक चूड़ी में से सैकड़ों चूड़ियां निकलने लगी। राजा ने अपने हर सैनिक को एक-एक चूड़ी दे दी और गुलाबी परी के कहे अनुसार उन्हें वीरपुर पहुंचने की इच्छा करने को कहा। देखते ही देखते राजा की पूरी सेना परीलोक से गायब हो गई। राजा ने अपने हिस्से की चूड़ी गुलाबी परी के हाथ में वापस पहना दी और गुलाबी परी से कहा, प्रिय पत्नी, यह जानते हुए भी कि परी मां तुमको इस कार्य के लिए कड़ी सजा दे सकती हैं, तुमने मेरी सहायता की। इस हाल में अपनी पत्नी को छोड़कर मैं कहीं नहीं जा सकता, इसलिए मैंने निर्णय लिया है कि मैं तुम्हारे साथ सदैव परीलोक में ही रहूंगा। परी रानी अपनी जादुई शक्तियों से वीरभद्र की सारी बातें सुन रही थीं। उन्हें अपने कार्य पर बड़ा पश्चाताप हुआ और उन्होंने गुलाबी परी और वीरभद्र को पूरे सम्मान के साथ धरती लोक भिजवाने की व्यवस्था कर दी और धरती से परीलोक तक हमेशा के लिए एक रास्ता बनवा दिया। अब उन्हें राक्षसों के हमले का कोई डर नहीं था और इस प्रकार राजा वीरभद्र अपनी पत्नी गुलाबी परी के साथ धरती पर और परी मां परीलोक में आराम से अपनी जिंदगी बिताने लगे।